धार्मिक विदियो विशे सद्गुरू, शिवरात्री पर अपने शिवलिंग पर मद, दूद, अर्पित करिये छिए, अपने आउं शाम माटे करिये छिए, छो तेनी पाचर कोई विग्यानी कारण छे? दूद अने मद, अर्पित करवा माँ आवे छिए, कराण के तमे जे लिंग ने अर्पित करी रहा छो, ते मोटा भागे पत्थर ना लिंग होए छिए, ठिक चे? एक पत्थर नो लिंग जे पूजा के बिजा कई माटे राखों मा आवे छिए, जो तमे तेना पर कोई प्रकरनी चर्बी, अथवा तैलिया पदार्थो ना नाखो, कातो गी अथवा दूद, अथवा आउंके, तो तेमा तीराड पड़ी जेशे, ते समय जता भंगूर अने तुटवा जेवो थाई जशे, तेथी समयान तरे तमारे कांतो तेल, अथवा गी, अथवा दूद, अथवा जे तमने गमे ते नाखू पडशे, जेना द्वारा पत्थर चर्बी योग तो सामगरी ने शोशी शके, अने जेती पत्थर नी अखंडित्ता जडवाई रहे, तेथी एक वार तमें कोई नी पूजा करीलो, पच्छी तमें नहीं इच्छो के ते तुटी जाए, ए निश्चित जाडवनी च्छे, अने ते लिंग ने जो योग्या रिते प्रतिस्टित करवा मां आव्यू छे, ते वधू सारी रिते कमपन करशे, जो ते भीनू रहे त जो तमें तेल, अथवा घी, अथवा तो दूद लगाडो, दूदनी चर्बी, लिंग हमेशा बिनू रहे छे, मैं अगाव कहुँ तेम, ग्रहन करवा माटे तमारे तमारा शरीर ने बिनू राकू पड़ से, अने तेज रिते, लिंग नू भिनू हवू जरूरी छे, तेनी एक रुपाने वहती राखवा माटे, तेती तेने बिनू राखवानी एक सरल रीच छे, तेने तेल अथवा घी, अथवा मद, अथवा दूद मा पलाडी दो, आबदी वस्तु तेने लांबा समय सुधी बिनू राक्षे, जो हूँ पाणी रेडू छे, ते पन करवा माँ आ चोक्कस, नहीं तर रुद्राक्ष में तिराड पड़ी जेशे, अने तुटी जेशे, जारे तमें रुद्राक्ष धारन करो छो, शरीर नी तिवर गर्मी आने अन्य वस्तु ओने लिदे, छोथी आठ मैना माते तुटी जेशे, परन्तु जो तमें समयान तरे तेने घी अन दूदुमां राखो छो, तो ते आजीवन आने वदू समय माते रहे शे।